दोस्तों, सूजी शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन सी पाए जाते हैं। इसको खाने से वजन घटाने में मदद मिलती है और एनीमिया से भी बचाव होता है। नियमित सूजी खाने से शरीर की कमजोरी दूर होती है। सूजी शरीर को हेल्दी रखने के साथ साथ शरीर में जरूरी पोषक तत्वों की कमी को भी पूरी करती है। सूजी को दोस्तों कई जगह पर रवा के नाम से भी जानते हैं। इसको खाने से इम्यूनिटी मजबूत होने के साथ बीमारियों से भी बचाव होता है। सूजी को गेहूं के ऊपरी छिलके को निकालने के बाद महीन पीसकर तैयार की जाती है। इसे डायबिटीज रोगी भी आसानी से खा सकते हैं। सूजी से कई चीजें बनती हैं, जैसे कि सूजी का हलवा, इडली, उत्पम आदि तो आपने खाया ही होगा। इसके अलावा सूजी से रोटी बनाकर भी आप खा सकते हैं। सूजी की रोटी खाने से शरीर को कई फायदे मिलते हैं। आज हम बताएंगे सूजी की रोटी खाने से आपको कौन-कौन से फायदे मिलते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो ज्यादा लंबा नहीं होने वाला है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सूजी की रोटी खाने से दोस्तों वजन घटाने में मदद मिलेगी। सूजी की रोटी में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो वजन घटाने के साथ साथ पाचन तंत्र को हेल्दी रखने में मदद करता है। सूजी में मौजूद फाइबर होने से लंबे समय तक भूख नहीं लगती, जिससे आप एक्स्ट्रा खाने से बच जाते हैं और वजन कम होने में आपको मदद मिलती है। इसके अलावा अगर आपको डायबिटीज की समस्या है तो भी सूजी की रोटी को आसानी से आप खा सकते हैं। सूजी की रोटी को खाने से खून में शुगर की मात्रा कम होती है, जिससे डायबिटीज कंट्रोल करने में आपको मदद मिलेगी। सूजी से टाइप टू डायबिटीज का खतरा कम होता है। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो सूजी में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो शरीर की कमजोरी को दूर करने के साथ साथ शरीर को हेल्दी रखता है। सूजी खाने से शरीर में आयरन की मात्रा पूरी होती है और शरीर हेल्दी रहता है। सूजी खाने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है। सूजी में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो इम्यूनिटी को मजबूत करके शरीर को हेल्दी रखने में मदद करता है। अगर आप भी गेहूं की रोटी खाकर बोर हो गए हैं तो डाइट में सूजी की रोटी को अवश्य शामिल करें। ये स्वादिष्ट होने के साथ साथ शरीर को स्वस्थ रखती हैं। इसके अलावा सूजी की रोटी खाने से कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल होने में मदद मिलती है। सूजी की रोटी में पाया जाने वाला विटामिन बी थ्री शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके सेवन से दिल से संबंधित बीमारियों के होने का खतरा कम होता है और हार्ट भी हेल्दी रहता है। तो अगर आपको नसों में ब्लॉकेज की समस्या है, शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा हो, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हो, खून गाढ़ा होने की समस्या हो, बीपी की प्रॉब्लम हो, तो आप सूजी की रोटी वीक में दो से तीन दिन जरूर खाया करें। अब सूजी की रोटी बनाना कैसे है? सूजी की रोटी बनाने के लिए क्या करना है आपको, दो कप सूजी लीजिए, उसे गर्म पानी से गूंथ लीजिए। इसमें आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में अजवाइन और कलौंजी डाल दीजिए। कलौंजी अजवाइन डालने से इसका डाइजेशन अच्छे से हो पाएगा और इसकी ताकत भी कई गुना बढ़ जाएगी। कलौंजी और अजवाइन आपको मात्र दो दो चुटकी की मात्रा में डालना है। इसके अलावा इसमें आप स्वाद के लिए नमक डाल दीजिए और इस आटे को गूंथ कर ढक कर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दीजिए। पंद्रह से बीस मिनट के बाद इसकी लोई बनाइए और बेल कर रोटी बनाइए। रोटी को सेकिए, आपकी सूजी की रोटी तैयार हो जाएगी और गरम-गरम इसका सेवन कीजिए। सूजी की रोटी आपके और आपके पूरे परिवार के हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है।
तो आज से खाना शुरू कीजिए। वीडियो कैसी लगी अभी बताइए और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।